नमस्कार बहुत स्वागत है आपका सनिमार के दिन काले मिर्च के विसेश प्रियोग किये जाते हैं तो आज हम आपको बहुत सारे प्रियोग बताएंगे लेकिन अगर वीडियो आपको पसंद आएगा तब लाइक कर सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स में हर हर महादेव लिखिएगा जीवन में कभी-कभी अपने ही सत्रू हो जाते हैं और पडोसी तो होते ही हैं अब ऐसा नहीं कि हर कोई सत्रू है अपने भी होते हैं अच्छे भी होते हैं पर अधिकतर लोग जलन ही रखते हैं आपके करियर से आपके प्रिशनालिटी से आपके खुसाली से जननन रखने वालों को टॉपिक नहीं चाहिए. बस वो जलते ही रहते हैं. कभी-कभी तो इतने ज़्यादा वो परिसान करते हैं कि आप हार जाते हैं. अब ऐसे में क्या करें कि सब कुछ बहतर हो जाए क्या करें कि सब कुछ ठीक हो जाए आज हम काले मिर्च की बात करेंगे देखे काले मिर्च अगर हम जोतिस की माने तो इससे बहुत सारे प्रियोग किये जाते हैं तोटके किये जाते है बहुत सिंपल सी चीज है आपके किचन में होगी और अगर भोजन में इसका प्रियोग करें तो आपका स्वास्त भी अच्छा रहता है नकातमक सक्तियां दूर रहती है घर में सुब और अच्छे वातावरन का प्रवेस होता है भागी को बदलकर रख देता है यह काली मिर्च माननता है अगर आपके ऊपर सनीदेब की सारे साती ढहिया प्रिसान जादा करें आपको तब सनीवार के दिन काले कपड़े में थोड़ा सा काले मिर्च और थोड़े से सिक्के अगर काले धागे के सहरे बांध कर किसी को दान कर दें या पीपल के नीचे रख दें या किसी मंदिर के सिड़ी पे रख दें तो सनीदेब के प्रकोप से मुक्ती मिलती है तो ये तो सिंपल सा परियोग है इसको आप कर सकते हैं रोजी रोजगार की समस्या भी दूर होगी और जीवन के बहुत सारी परिशानियों से बाहर निगालाएंगे कई बार क्या होता है आप दिन बदिन उलस्ते चले जाते हैं किसी ने किसी चीज में कभी बीमारियां परिशान कर रही कभी धन की समस्या है कभी पारिवारिक टेंसन है बहुत तरह की जीवन में टेंसन होते हैं एक कुछ आप ऐसे ऐसे टेंसन होते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते अब ऐसे में मान लेते हैं आपके बहुत साइटेंसन परिषान हैं क्या करेंगे बहुत सिंपल काम करना है सनीवार के साप काली मिर्च के 5 दाने ले ले अब उनको आप अपने सर से 7 वार वार ले अपने घर में ही यह काम कर लें अब इसको किसी चीज में रखकर कागस बेगरे में आप किसी भी ऐसे अस्थान पर खड़े हो जाएं अगर चोरहा है आपके आसपास तो वहां चले जाएं या ऐसे अस्थान पर चले जाएं वापस आ जाए पीछे मुड़कर मत देखिएगा आकस्मिक धनलाप के योग बनेंगे जीवन के बहुत सारे परिसानियों से आप बाहर निकलाएंगे आज हम सत्रू मुक्ती के लिए एक छोटा सा प्रियोग आपको बताएंगे बहुत सिंपल है देखिए काली मिर्च आपको नाम लीजेगा तो आपको साथ काली मिर्च लेना है आप चाहे तो 11 भी ले सकते हैं कोई दिकत नहीं है अब इसको आप किसी भारी बस्तू से दबा कर उसको हलका सा कूच दे पौडर वाला जो मार्केटिव मिलता है उसको मत लीजेगा उसमें बहुत कुछ मासाला मिक्स र के दिन जाकर सिब्लिंग पर अर्पित कर दें भगवान से प्राथना करें कि सत्रों से मुफ्ति दिलाएं यकीन मानिए सत्रू सांथ हो जाएंगे तीन सनी बार या तीन सोंबार लगातार कीजेगा बहुत सिंपल है याद रखिए गाय का कच्चा दूद लेना है और काली म जबाब कीजेगा तो लगातार नमस्सिवाय का जब करते रहिएगा और बातचित मत कीजेगा प्रियोग करने के समय आप मंदिर में भी जाकर कर सकते हैं घर में भी कर सकते हैं लेकिन अगर मंदिर में करें तो ज्यादा अच्छा है क्योंकि वहां पर की गई प्राथना कभ करित के लाना होगा आपको घर में प्रियोग करना है आप जल्दी में हैं सुबह सुबह बहुत जगा दूद भी नहीं देते दूद वाला लेट से देते हैं क्या करेंगे तब अगर आपको लगे कि नकात्मक उड़ जाएं बढ़ गई है जीवन में टेंसन बढ़ गई है पर आप लगता है लक्ष हीन हो गया है चाहकर भी आप कुछ नहीं कर पा रहे है तब एक सिंपल सा काम कीजिएगा आपको चाहिए होगा थोड़ा एक कागज और वो अगर भोजपत्र हो तो और अच्छा अगर आपके पास भोजपत्र मिल जाता है तो उससे अच्छा कुछ हो भाला लीचेगा अब इस पर काजल से या काली के सहारे सत्रू कानाम लिखिए अब लिखते बाद थोड़ा सा सहथ उसके उपर लगादे जहां पर सत्रू का नाम लिखा है न耕 , उसके बाद काली मिर्च के सात दाने रख दें अब इस कागज को जैसे मर्जी वैसे जला दे चाहे तो कागज को जला दें या किसी आग में डाल दें जलती भी आग में ये प्रियोग आपके सत्रूओं को आपके लिए आपके जीवन से हमेशा के दूर कर देगा जब आपने सहथ लगाया ना तो इसका मतलब है उसी समय सब खत्म आपके बारे में कुछ वह गलत सोच भी अब हम आते हैं सिपजी के सरण में कई बार क्या होता है ऐसे लोग सत्रू होते हैं जिनको आप न छोड़ सकते हैं न पकड़ के रख सकते हैं आप फस चुके हैं अब यहां पर जब ज़्यादा परिसानी हो जाए तब एक सिंपल सा काम करें आपको चाहिए होगा पांच का मिर्च के लिए और गाई का अब गही में थोरा सा घी पिघला लिए पांच ाूंस कानलि मिर्च लीए साबुत लेना है किसी दबके में बरतन में लेकर जाएं सिब जी के मंदर कर योशा कर में में और भर में इसको उठा कर कही दबा दीए अब सिब्रेंग पर इस घी में जो मिक्स किया है अपने काले मिρच उसको अरुपित करदें और नमा सिवाय का अनवरत लगातार जब करते रहें यह जो काले मिरच है हलांकि लोग बहुत सारे लोग यह भी कहते हैं काले मिरच नहीं अर्पित करना चाहिए लेकिन क्या आपको पता है काले मिरच अर्पित करने से आपके सत्रू विरोधी तो सांथ होते ही हैं साथ ही अगर कोई गरहों की पिड़ा है खास कर रहूं के तू सनी बिगडा हुआ है तो वो जरूर सांथ हो जाता है और आपके जीवन की मुश्किलें कम करता है जब आप काली मिर्च और घी सिवलिंग पर सामना है वो बोलिए इसके बाद जब आप अर्पित कर ले फिर एक लोटा जल अर्पित कर दीजेगा तब काली मिर्च का एक परियोग आपके जीवन की हर मुश्किलों से आपको बाहर निकालेगा देखिए एक घर में नियम बनाने जब भी आप दिया बाती करते हैं साम के वक्त याद रखिए साम के वक्त तब दीपक में एक काली मिर्च का दाना डाल कर और फिर जलाएं अगर धन चाहते हैं तो एक छोटा सा परियोग करें काली मिर्च के पांच दाने ले सर से साथ बार घुमा ले और फिर किसी चौराहे या सुनसान जगह पर खड़े होकर चा लेकिन अगर सनी के कस्टों से मुस्किलों से परिसान है यानि सनी की साड़े साती धहिया हो या कुंडली में सनी बिगड़ा हो तो काली मिर्च का टोटका यानि की काले कपड़े में थोरी सी काली मिर्च और एक सिक्का बांध कर किसी को दान कर दें तो सनी देव की मुस्कि सपलता स्पल्टा मिलें तब क्ते मिर्च लुढ़ अपने घर के दान आ से निकलते हैं गशाट सब्सक्राइब थे ऑग Bend से मुझा ञंवर उसको ऊसके उपर शूतेम चुक्त तोड़ने और उसको थोरा सा आपए sequence मुझा करें जाये और पीस्किया species सफलता मिलेगी एक खास बात हम आगे बढ़ें उसके पहले देखे कई बार क्या होता है आपके बच्चे हैं टीनेज के हैं बाहर जाते हैं इधादों घूमते हैं कभी उनको अंदर से अच्छा फेलिंग नहीं आता कहते हैं मनुदास सा लग रहा है तब दो दाने काले मिच उनको दे दें बोलें की दान्स से चवाएं और उसके वाद थूख दें अगर किसी तरह कोई नजर दोस होगा किसी तरह कोई तंत्र क्रिया होगी ऊपरी हवा होगा तो वह निकल जाता है जो घर का सबसे अंधेरा कोना है उस कोने में साम के वक्त एक सरसों के तेल का दिया जलाएं और उसमें दो दाने काली मिर्च के डाल दें बाती के पास ही रखिएगा ताकि वह संभब हो तो वह दाने भी जल जाए आपके घर का निगटिविटी समाप्थ हो जाएगा तो फिलाल हम आपसे भी दालेंगे हर हर महादेव जानकर यह अच्छी लिगा तो लाइक कर सब्सक्राइब चरूर करें अपनों से सेयर करना न भूलें